Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सिंगल कलर में डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इस पैटर्न को आप बच्चों के Sweater में, Cardigan में, कोटी में, जैकेट में, जेंट्स Sweater में कहीं भी डालिएगा, बनके बहुत ही सुंदर नज़र आता है। तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। सबसे पहले फंदों का हिसाब लगा लेते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने 26 फंदे लिए हुए हैं। सबसे पहले 12 फंदे ले लीजिए, फिर से 12 फंदे, लास्ट में दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं एज के लिए। तो यहाँ पे मेरे 26 फंदे हैं। ये डिज़ाइन हमारा छः लाइनों का है, सीधी तरफ से शुरू होगा। डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। सबसे पहले एज के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे। अब यहाँ से 12 फंदों में हमने डिज़ाइन बनाना है। यहाँ से डिज़ाइन के फंदे हमारे शुरू हो रहे हैं। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और आठ फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एच के फंदे को छोड़ के यही बारह फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं, यानी दो फंदे उल्टे, आठ फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। फिर से रिपीट कर रहे हैं पैटर्न को। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और आठ फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की सेकंड रो। पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप करेंगे और आगे के सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। तो यहाँ पे सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिजाइन की थर्ड रो। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे। डिजाइन की थर्ड रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बनाना है, यानी दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और आठ फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे।
एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं बारह फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। फिर से रिपीट कर रहे हैं। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। धागे को पीछे करके आठ फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की फोर्थ रो। अब इस रो को फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप कर लेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। आगे के आठ फंदों में हमने तीन बार धागा लपेट के उल्टा बुनना है। एक बार, दो बार, तीन बार। तीन बार धागा लपेट के हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरीके से हमें आठ फंदे बुनने हैं। एक फंदा हमने बुन लिया है। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन। तीन बार धागा लपेटना है और उल्टा बुन लेंगे। तो तीन फंदे हमने बुन लिए हैं। एक, दो, तीन। चार फंदे हो गए। पाँच, छ, सात, आठ। और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। तो एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं बारह फंदों को हमने पूरी रो में दोहराना है। फिर से रिपीट कर रहे हैं। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे और आठ फंदों में हमने तीन बार धागा लपेट के उल्टा बुनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब आठ फंदों में हमने तीन बार धागा लपेट के उल्टा बुन लिया है। अब दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। लास्ट में एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पे फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिजाइन के फिफ्थ रो। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप करेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएँगे। ये जो उल्टे फंदे हैं ये हमने गैप देने के लिए डाले हुए हैं, तो दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। धागे को पीछे करेंगे। अब आठ फंदों को पहले हम बल खोलेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदों के हमने बल खोल लिए हैं। अब ये बाद के जो चार फंदे हैं इसमें हमने सिलाई को ऐसे लेना है, इस तरीके से डालेंगे और आगे के जो चार फंदे हैं उसको इसके बीच से ऐसे निकाल देंगे।
उसके बाद इसको ऐसे निकाल देंगे। उसके बाद इन चार फंदों को हम लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। अब चारों फंदों को हमने एक एक करके सीधा बुनना है। एक, दो, तीन, चार। उसके बाद इन चार फंदों को भी हम ऐसे लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे और इनको भी हम सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं बारह फंदों को हमने फिफ्थ रो में दोहराना है। फिर से रिपीट कर रहे हैं। दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और आठ फंदों के पहले हम ऐसे बल खोलेंगे। छः, सात, आठ। अभी आठ फंदों के हमने बल खोल लिए हैं। जो बाद के जो चार फंदे हैं उसमें हमने सिलाई को ऐसे डालना है इस तरीके से। और ये जो आगे के चार फंदे हैं उसको हम इस तरीके से बीच से ऐसे निकाल देंगे। आप ऐसे भी कर सकते हैं। इन फंदों को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लीजिएगा। उसके बाद इन्हीं आठ फंदों को हम एक एक करके सीधा बुन लेंगे। जो तरीका आपको सही लगता है उस तरीके से कर लीजिएगा। पहला वाला तरीका आपको सही लगता है उस तरीके से बना लीजिएगा और ये वाला तरीका आपको सही लगता है तो आप इस तरीके से बना लीजिएगा। जो भी तरीका आपको ठीक लगता है उस तरीके से बना लीजिएगा। अब यहाँ पे आठ फंदों को हमने सीधा बुन लिया है। फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए थे तो हमने यहाँ आठ फंदों को यहाँ पे सीधा बुन लिया है। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी पांचवी सिलाई बनके कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की सिक्स रो। ये हमारी छठी सिलाई है। पहले फंदों को पर्ल वाइज स्लिप करेंगे और सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। यहाँ पे धागे को टाइट करके लीजिएगा ताकि हमारे यहाँ पे होल ना बने। अब यहाँ पे हमने टाइट करके लेना है इस तरीके से धागे को और सभी फंदों को हमने उल्टा बुन लेना है। अब यहाँ पे हमने टाइट करके लेना है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी सिक्स रो बन के कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही छह लाइनों में डिजाइन भी बन के हमारा ओवर हो गया है। आगे आपने इन्हीं छह लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। जब आप इन छह लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिजाइन बन के कुछ इस तरह से नजर आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान डिजाइन है। ये हमारा केबल पैटर्न है, ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज का केबल वाला डिज़ाइन आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।